नेक्स्ट हमारे पास पावर डायग्राम आ जाता है star delta starter का। तो इसमें आप देख सकते हैं तीन फेज देते हैं आर वाई एंड बी, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, एमसीबी से लगा देते हैं ताकि प्रोटेक्शन के लिए, और उसके बाद ओएलआर में दे देते हैं ओवरलोड रिले में, और ओवरलोड से कनेक्टेड होता है मेन कॉन्टेक्टर में, मेन कॉन्टेक्टर कनेक्टेड होती है मोटर की E one V one W one, ठीक है। इसमें हम आर वाई भी देते हैं। और फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, एक और कॉन्टेक्टर लेते हैं delta के लिए और एक और कॉन्टेक्टर star के लिए लेते हैं, ठीक है। तो आप जानते हैं कि star के लिए आपका क्या होता है, इस साइड में एक तीनों सॉर्टेड होता है star के लिए और delta में हम सप्लाई दे देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर delta से हमने आर वाई बी ले लिया है, इधर से भी आर वाई बी ले लिया है आफ्टर ओवरलोड रिले, ठीक है। मेन कॉन्टेक्टर के बाद मत लीजिएगा, ये आपको ओवरलोड रिले के बाद ही लेना है, ठीक है। तो यहाँ से आपने delta के लिए सप्लाई ले लिया, उसके बाद आपने फिर यहाँ पर क्या किया, इसी सब सप्लाई star को भी हमने दे दिया, ठीक है। तो जो हमारा मोटर बेसिकली क्या होता है कि इसमें मतलब तीन चार सेकंड के लिए आपका रन करता है star के लिए में, फिर उसके बाद हम लोग क्या करते हैं उसको delta में शिफ्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया था ओ एल आर पे आपका 95 96 एनसी पॉइंट है और 97 98 एनओ पॉइंट है, ठीक है। तो अब आइए सब कंट्रोल डायग्राम देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है control wiring of star delta starter. तो इसमें आप देखिए फेज में हम दिए हैं, फेज से फिर उसके बाद एमसीबी से कनेक्टेड है, फिर एमसीबी ओएलआर से कनेक्टेड है, फिर उसके बाद यहाँ पर एनसी पुश बटन लगा के रखा हुआ है स्टॉप करने के लिए, ताकि जैसे ही इसको प्रेस करें तो ये ओपन हो जाए और आपका सप्लाई डिस्कनेक्ट कर दें। फिर उसके बाद स्टार्ट लगा के रखा हुआ है पुश बटन, उसके साथ हमने मेन कॉन्टेक्टर का एनओ पॉइंट लगा के रखा हुआ है। एनओ पॉइंट आपको मिल जाता है, एक ब्लॉक मिलता है तो आप उस पर लगा सकते हैं और कुछ में अटैच आते हैं तो उसका यूज कर सकते हैं। ये किस लिए होता है, जैसे ये तो पुश बटन होता है तो जैसे ही प्रेस, प्रेस करेंगे तभी सप्लाई जाएगा, फिर रिलीज कर देंगे सप्लाई नहीं जाएगा। तो हम क्या करते हैं, एनओ को एनसी बना देते हैं। यहाँ पर जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट है, ये क्या हो जाता है, एनसी बन जाता है, मतलब क्लोज हो जाता है। तो आपका क्या होता है, सप्लाई जो इधर से आ रहा है वो इधर से घूम के इधर आ जाता है, ठीक है। तो ये आपका ऑफ नहीं होता है। अब इसको समझना बहुत, मतलब यहाँ तक तो आपका ये था डी वाला starter जैसा था सिंपल, ठीक है। तो यहाँ तक तो आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगा आई होप, ठीक है। ये बहुत आसान था डी वाला starter का। अब इसके बाद ही आपको समझना है। अब देखिए ये आपका मेन कॉन्टेक्टर हो जाएगा। मेन कॉन्टेक्टर आप किसी को भी ले लीजिए, एक को टाइमर ले लेते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए आपको मेन कॉन्टेक्टर में A one A two auxiliary supply मिलेगा, ए वन ए टू, ठीक है, कोई डाउट नहीं, आप वहां पर लगा दीजिए। मेन कॉन्टेक्टर को आपको ऑन ही करना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर टाइमर है, टाइमर पे भी आपको ए वन ए टू मिलेगा, टाइमर को भी तो हमें ऑन करना है, तो टाइमर को भी हम दे देंगे सप्लाई ए वन ए टू को। अब उसके बाद एक छोटा सा आपको ये चीज समझना जरूरी है। अब यहाँ पर भी तो कॉइल होगा आपका, delta में भी इस कॉन्टेक्टर का भी होगा, इस कॉन्टेक्टर का भी होगा, delta का भी होगा, star का भी होगा। तो इसके लिए भी अभी कॉइल लगा दीजिए, हमने कॉइल लगा दिया। अब क्या करना है हमें, कि मान लीजिए हम star चला रहे हैं तो delta बंद होना चाहिए, delta चला रहा है तो star बंद होना चाहिए। तो पहले हमारा रन करेगा star में, ठीक है। तो उसके लिए हम कौन सा पॉइंट लेंगे, टाइमर का एनसी पॉइंट लेंगे, क्योंकि ना जैसे ही आपका सप्लाई मिलेगा तो एनसी पॉइंट आपका ऑन रहेगा, ठीक है। तो एनसी पॉइंट ऑन रहेगा तो आपका टाइमर चालू रहेगा उस समय, तो इससे आपका star चलेगा। फिर उसके बाद क्या होगा कि यहाँ पर एनसी पॉइंट है तो जैसे ही टाइम पूरा होगा ये एनओ में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर एनओ टाइमर लेके रखा हुआ है और उसके बाद यहाँ पर delta आपका ऑपरेट हो जाएगा, ये एनसी एनओ हो जाएगा, तो ये बंद हो जाएगा, ये चालू हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद आप एक और देख रहे होंगे, एक और टर्म एनसी delta और एनसी star, ठीक है। तो इसमें हमने क्या करके रखा हुआ है ताकि ये जब ये चले तो ये ना चले और ये चले तो ये ना चले, मतलब जब आपका एनसी delta रखा हुआ है तो जब आपका delta चले तो star ये ओपन हो जाए, और जब आपका star एनसी है तो जब star चले तो delta ओपन हो जाए, ठीक है। तो ये दोनों को हमने लगा दिया, इंटरलॉक टाइप का कर दिया है। तो जब ये चले, ये दोनों को हमने ऐसा प्रोविजन दिया कि दोनों में से सिर्फ एक ही चले। तो आई होप कि इसमें क्लियर हो गया। अगर कुछ भी डाउट है तो आप जरूर पूछिए। तो ये हमारा Electrical Drawing का दूसरा पार्ट है। ये यहाँ पर मैंने टाइमर का ब्लॉक बना रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप पॉइंट देख सकते हैं A one, A three, fifteen, sixteen, eighteen, A two, ठीक है। तो ए टू में हम न्यूट्रल सप्लाई देंगे, ए वन में फेज देंगे, तो ए वन कनेक्टेड है फिफ्टीन नंबर से। उसके बाद ये सिक्सटीन आपका है और एटीन है, ए टू है। तो यहाँ पर सिक्सटीन में हम दे देते हैं एक वाइंडिंग को और एटीन में एक वाइंडिंग को, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने टाइमर का ब्लॉक बना के रखा हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं फिफ्टीन, सिक्सटीन, एटीन। तो जो फिफ्टीन पॉइंट है वो आपका फिफ्टीन और सिक्सटीन एनसी पॉइंट है और फिफ्टीन और एटीन एनओ पॉइंट है। तो जैसे इसमें सप्लाई आएगा तो एनसी क्या हो जाएगा, ये एनओ बन जाएगा और इधर सप्लाई चला जाएगा। तो पहले star में रहेगा, फिर उसके बाद delta में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप कि इसमें सारा कुछ क्लियर हो गया होगा, मैंने सब कुछ इसमें बता दिया है। इसके बाद भी कुछ डाउट है तो आप जरूर कमेंट करें।